नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel पे। दोस्तों आज है क्लास नंबर फोर्थ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा यानी कि सेशन 2021 और 22 में जो परीक्षाएं होने वाली हैं उन छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सारी जानकारी आपको ए टू जेड मिलने वाली है, बस आप वीडियो को पूरा देखते रहिएगा जिससे आप लोगों को बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जानकारी हो। हम आपकी जानकारी के लिए भी बता दें कि इस वीडियो में जो भी मैं आप सभी की क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा आप सभी के लिए, वो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ध्यान समझिएगा, ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम में यानी सेमेस्टर वाले या फिर वार्षिक वाले छात्र जो 2022 में एग्जाम होंगे उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन की हम सीरीज स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.A Hindi model question के बारे में। तो हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बहुत ही खास है, यानी कि बहुत सारे छात्र इसको सिलेक्ट ही करते हैं क्योंकि ये ऑप्शनल नहीं होता, कंपलसरी होता है, इसको सिलेक्ट ही करना पड़ता है, ठीक है। तो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनका हिंदी सब्जेक्ट है, वो चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी को हो और चाहे जिस भी राज्य से हो, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली आने वाले वीडियो में हम बीएससी, बीकॉम और अदर सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे, चाहे वो जूलॉजी हो, चाहे बॉटनी हो, चाहे फिजिक्स हो, या फिर बीए में कह सकते हैं हिस्ट्री, सोशोलॉजी, उसके बारे में मैंने सोशोलॉजी की कल वीडियो मैंने अपलोड की थी और आने वाले दिनों में और भी हिस्ट्री और भी सब्जेक्ट के मॉडल क्वेश्चन पेपर आएंगे, तो आप लोग वेट करिए, ठीक है। चलिए लेकिन फाइनल, फाइनली आज की इस वीडियो में आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। ये सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बेस में हैं जो कि ओएमआर सीट पे जो एग्जाम होते हैं उनसे संबंधित हैं, तो ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट, ठीक है। हम क्वेश्चन भी बताएंगे और उसका आंसर भी आप लोग को बताएंगे, तो आप लोग ध्यान समझिएगा। अगर ये आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आपके आने वाले एग्जाम में जो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी से जो 4-5 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो 4-5 नंबर के आपको नंबर क्लियर हो जाएंगे। यानी इस वीडियो से हमारी जो आशा है, यानी कि हमारे अकॉर्डिंग आप सभी के 4 से 5 नंबर क्लियर हो जाएंगे। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आप लोग ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझिएगा। पहला क्वेश्चन है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म कौन से प्रदेश में हुआ था? ऑप्शन मिल जाएगा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा। जिन भी छात्रों का राइट आंसर मालूम है बेशक कमेंट करके जरूर वो कमेंट करें कि इस क्वेश्चन का ये राइट आंसर होगा। पूरी सीरीज आप लोग एक एक ध्यान से देखेंगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपको एग्जाम में काफ़ी सफलता मिलेगी, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो महावीर प्रसाद द्विवेदी थे उनका जो जन्म हुआ था वो उत्तर प्रदेश में हुआ था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। टिक करते हैं बी पे। आप बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विवेदी युग का नाम नामकरण किसके नाम पर हुआ है? द्विवेदी युग, आप सभी को मालूम है बहुत सारे युग हम आगे वीडियो में बात करेंगे, शुक्लोत्तर युग और द्विवेदी युग और भी बहुत सारे युग मिलेंगे आप लोगों को, उसके बारे में डिटेल में बताएंगे, लेकिन वीडियो लंबी हो जाए इसलिए मैं उसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। हम क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है कि रामचंद्र शुक्ल, पंत जैनेन्द्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो दो द्विवेदी युग का नामकरण हुआ था वो हुआ था महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कवि कर्तव्य किस प्रकार का निबंध है। कवि कर्तव्य एक निबंध है, इसमें कह रहा है वो किस प्रकार का है। ऑप्शन एक मिल जाएगा व्यंग्यात्मक, विचारात्मक, रचनात्मक, इनमें से कोई नहीं। तो जो कवि कर्तव्य है वो निबंध वो विचारात्मक, ठीक है, विचारात्मक प्रकार का है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, हम बढ़ेंगे अब अगले क्वेश्चन की ओर। देखो हम ज़्यादा क्वेश्चन पे टाइम नहीं देंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी तो आप लोग को बोर फील होगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि बीस मिनट से पहले यानी कि करीब बीस और पंद्रह मिनट के करीब आप लोगों की वीडियो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो यही मेरी उम्मीद रहती है और यही मेरी इच्छा भी है कि आप लोग बोर ना हो, क्वेश्चन समझ में आए, बस वीडियो लंबी मुझे नहीं करनी है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में काव्य मंजूषा किसकी कृति है। नंबर एक हजारी प्रसाद की, बी नंबर महावीर प्रसाद की, सी नंबर अज्ञेय की, डी नंबर रामस्वरूप की। तो निम्न में से जो काव्य मंजूषा कृति है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। दोस्तों आपके एग्जाम में हो सकता है कहीं कहीं पर क्वेश्चन पूछा लिया जाए कि महावीर प्रसाद और कहीं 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 पर आ जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी, तो आप इन दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों जो हैं वो एक ही हैं, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी द्विवेदी नहीं लिखा जाता है, महावीर प्रसाद लिखित लिखा जाता है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। अगले क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी साहित्य युग में कब प्रवेश किए, यानी कि जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं इन्होंने साहित्यिक युग में कब प्रवेश, यानी कि ये रचना कब से स्टार्ट किया, साहित्यिक युग में इन्होंने कब से रचना रचना स्टार्ट किया, रचना के लिए, ठीक है, रचना रचना के लिए, यानी कि रचना को रचना करने के लिए, ठीक है। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है ये, लिखिए कि ऑप्शन मिल जाएगा उन्नीस सौ आठ और बी नंबर है अट्ठारह सौ नब्बे, सी नंबर है उन्नीस सौ तीन और डी नंबर है उन्नीस सौ बीस, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तीन। ओके, उन्नीस सौ तीन ईस्वी में प्रवेश लिया था। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में लेखांजलि निबंध संग्रह किसका है। नंबर एक महावीर प्रसाद द्विवेदी का, राम कुमार का, भारतेंदु का, मोहन राकेश का। तो निम्नलिखित में से जो लेखांजलि निबंध संग्रह है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, टिक कर देते हैं ये पे। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इस सीरीज में है वो है आचार्य महा महावीर प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी की मात्र के रूप में किसे स्वीकार किया? उर्दू को, इंग्लिश को, संस्कृत को, फारसी को। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि संस्कृत। सिलेक्ट करते हैं सी पे। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि रसज्ञ रंजन निबंध ठीक है, रसज्ञ रंजन निबंध संग्रह किस लेखक का है? बालकृष्ण भट्ट का, कुबेरनाथ राय का, महावीर प्रसाद का, डी नंबर में से कोई नहीं। तो आप सभी को मालूम है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी की इस वीडियो में बात कर रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ था? आपसे मिल जाएंगे अट्ठारह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ सात और सी नंबर है अट्ठारह सौ चौंसठ और डी नंबर है अट्ठारह सौ अस्सी। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो जन्म है वो सन अट्ठारह सौ चौंसठ में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग, मेरे जहाँ तक नॉलेज में है, मैंने सर्च किया वो वहाँ तक मैंने पाया है कि अट्ठारह सौ चौंसठ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, लेकिन इनके जन्म के भी बहुत मतभेद हैं। I hope आपको इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो बहुत डेट मिल जाएंगी, लेकिन जो सही है वो अट्ठारह सौ चौंसठ है। आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कितने निम्न में से किसने महावीर जी को चतुर्माली की संज्ञा दी? नंबर एक एक्सपाल ने, बी नंबर है अज्ञेय ने, राहुल सांकृत्यायन ने, रामचंद्र शुक्ल जी ने। तो निम्न में से महावीर प्रसाद जी को जो चतुर्माली की संज्ञा दी थी वो दी थी राहुल सांकृत्यायन ने, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेशक आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट लिख सकते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट आप लेकर रख लीजिएगा, बाद में पढ़ने के लिए आपको आसानी होगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा कि आपके पाठ्यक्रम में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का कौन सा निबंध संकलित है? नंबर एक कालिदास का समय, बी नंबर लोभ, सी नंबर काव्य कवि कर्तव्य और डी नंबर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि बीए जो बीए वाले छात्र हैं, BA First Year के जो सेकेंड पेपर है, ठीक है, बीए सेकेंड पेपर है, उसमें जो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो पाठ है या पाठ्यक्रम है वो कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कवि कर्तव्य। ओके दोस्तों, जिन छात्रों को नहीं मालूम मैं आपको बता दूं कि ये मैंने बताना भूल गया स्टार्टिंग में कि ये जो वीडियो है वो बीए जो फर्स्ट ईयर वाले हैं उनका, देखिए BA First Year जो होता है उसके हिंदी के दो सब दो पार्ट होते हैं, यानी कि दो एग्जाम होते हैं, हिंदी फर्स्ट और हिंदी सेकेंड। तो ये जो है हिंदी फर्स्ट के बारे में मैंने दो दिन पहले बात की थी, आज ये जो क्वेश्चन है ये सारे हिंदी सेकेंड पार्ट के हैं। ठीक है, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से महावीर प्रसाद का जन्म किस जिले में हुआ था? रायबरेली, अमेठी, आजमगढ़, दौलतपुर। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो जन्म हुआ था वो रायबरेली जिले में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कविता लिखने में व्याकरण के नियमों की अवहेलना न करनी चाहिए, ये कथन किसका है? नंबर एक विद्या विनाश मिश्र का, महावीर प्रसाद का, रामचंद्र शुक्ल का, डी नंबर दिनकर का। राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा बी नंबर महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है समझते हैं। लिखा है कि कर्तव्य और सत्यता किसकी कृति है, यानी कि ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में आ भी सकता है। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि सत्यता जो कृति है वो किसकी है या सत्यता जो रचना है वो किस कवि की है या फिर किस लेखक की है। तो आप कंफ्यूज मत होते हुए सीधा सीधा इसका आंसर दीजिएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कविता को लोकप्रिय बनाने के लिए लेखक में कुल कितने गुणों की आवश्यक माना है। ठीक है, कविता को लोकप्रिय बनाने के लिए लेखक में कुल कितने गुणों का आवश्यक माना है। ऑप्शन मिल जाएगा आठ, पाँच, तीन, चार। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लोकप्रिय बनाने के लिए आठ गुणों का होना आवश्यक है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी पाँच, पाँच, बी नंबर राइट आंसर होगा। ओके, पाँच गुणों का होना आवश्यक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि निम्न में अलौकिक कार्य करने वाले प्रतिभाशाली मनुष्य ही अवतार हैं, उक्त विचारधारा के लेखक हैं दिनकर, महावीर प्रसाद निराला, मोहन राकेश। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जिन पंक्तियों में वर्णा, ठीक है, जिन पंक्तियों में वर्णों या मात्राओं की संख्या नियमित होती है वे छंद कहलाती हैं और छंदों में जो कुछ कहा जाता है वह पद कहलाता है। पंक्ति ले, पंक्ति ले लेखक कौन है, यानी कि इस पंक्ति के लेखक कौन है। ऑप्शन मिल जाएंगे आपको ये, तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, महावीर प्रसाद जी। हम अब बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म रायबरेली के किस गांव में हुआ था? दौलतपुर, मिर्जापुर, आलमनगर, इनमें से कोई नहीं। तो इस तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं, ये आपके एग्जाम में पूछ लिए जा सकते हैं कि उनका जन्म कब हुआ था या फिर किस जिले में हुआ था या किस गाँव में हुआ था। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉप लेवल में आते हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, दौलतपुर में हुआ था। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अच्छी हिंदी बस एक व्यक्ति लिखता था, ये कथन किसका है? Jainendra Pant, Mahavir Prasad, Gulab Rai. Right answer question का हो जाएगा C number Mahavir Prasad Dwivedi ji. Okay, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुदित मौलिक लगभग कितने ग्रंथ हैं? दस, पचास, एक सौ पचास, अस्सी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी की जो अनुदित मौलिक ग्रंथ है उनकी जो संख्या है वो है एट्टी यानी कि अस्सी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौटिल्य कुठार किसकी कृति है? यशपाल की, महावीर प्रसाद द्विवेदी की, अज्ञेय की, रामचंद्र शुक्ल की। तो जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B Mahavir Prasad Dwivedi की। ओके, अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने साहित्यिक में किस पत्रिका के संपादक के रूप में प्रवेश किया? चांद, विशाल भारत, सरस्वती, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद, प्रसाद द्विवेदी जी जो हैं उन्होंने साहित्यिक युग में सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में प्रवेश लिया था। राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों। अगला को क्वेश्चन कह रहा है कि ज्ञान राशि के संचित कोष का नाम साहित्य है, किसकी परिभाषा है? ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, राइट आंसर आपको मालूम ही होगा होगा कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हो जाएंगे। टिक करते हैं सी पे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर।
लिखा है कि संपत्ति शास्त्र के लेखक कौन है? ऑप्शन मिल जाएंगे महावीर सॉरी महादेवी वर्मा आज्ञेय, महावीर प्रसाद द्विवेदी, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आप सभी को मालूम हो गया होगा फिर से कि राइट आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। लिखा है कि अगला क्वेश्चन, द्विवेदी युग सॉरी द्विवेदी जी साहित्यिक युग में किस रूप में प्रविष्ट हुए? नायक, संपादक, एकांकिका, निबंधकार। तो द्विवेदी जी यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने साहित्यिक युग में एक संपादक के रूप में प्रविष्ट किया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में आ भी सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने महावीर प्रसाद द्विवेदी जी से संबंधित पूरे 25 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। अगर आप ये सारे क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी सफलता मिलेगी। इनसे संबंधित और भी क्वेश्चन हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी से, लेकिन जो मुझे टॉप लेवल के लगे वही मैं आपको बता रहा हूँ। I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी, अच्छी भी लगी होगी। अगर कमेंट करना है, कुछ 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 भी पूछना है तो बेशक कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, और कोई क्वेश्चन है तो पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।